Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आपके सामने अगर Voltas DC inverter air condition में अगर एरर कोड आते हैं तब आप उनको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आपकी डिस्प्ले पे इस समय जो भी एरर कोड शो हो रहा है इन्हीं का प्रॉपर तरीके से सॉल्यूशन दिया है। तो आपको क्या करना है, बस वीडियो को स्किप नहीं करना है। वीडियो को अगर आप पूरा वॉच करेंगे तो आपकी जो प्रॉब्लम है दो से तीन मिनट के अंदर सॉल्व हो सकती है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं start. Voltas DC inverter air condition में अगर D F E F error code show होता है तो ये क्या है, अलग अलग मॉडलों में तो अलग अलग एरर कोड शो होता है, बट इनका जो मीन होता है वो एक ही होता है। Indoor to outdoor ice problem होती है। आपके आउटडोर यूनिट में बहुत ज़्यादा आइस होती है या फिर इंडोर यूनिट में आइस होती है, तो इस कंडीशन में ये एरर कोड शो होते हैं। तो आपको क्या है, वहाँ पे चेकआउट कर लेना कि वहाँ सर्विस की दिक्कत तो नहीं है। और जो आउटडोर यूनिट में आइस आती है तो ये क्या होता है, आपका जो एयर कंडीशन है वो हीट मोड पर होता है तब आइस आती है। तो आपको क्या है, वहाँ पे सर्विस को चेक कर लेना है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा अगर डस्टी होगा इस वजह से भी वहाँ पे आइस आएगी, क्योंकि एपोरेटर अगर बहुत ज़्यादा गंदा होगा तब भी आइस आएगी। और ब्लोअर मोटर की स्पीड भी आपको चेकआउट कर लेना है कि प्रॉपर तरीके से निकल रही है, या फिर उसकी जो ब्लोअर मोटर की फिन्स होती हैं उसको भी आपको चेक कर लेना है कि वहाँ से टूटा फूटा तो नहीं। अगर टूटा फूटा होगा तो वहाँ पे क्या है, एयर फ्लो बहुत कम निकलेगा। तो आपको ये सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना है, सर्विस चेक कर लेना है, फिल्टर चेक कर लेना है और इसकी ब्लोअर मोटर की स्पीड को चेकआउट कर लेना है। और एक चीज़ का आपको ध्यान और रखना है, यहाँ पर क्या है, room temperature sensor and coil temperature sensor, इन दोनों सेंसरों को भी आपको चेकआउट कर लेना है, क्योंकि ये भी अगर प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करेंगे, अगर वहाँ पे क्या है आउटडोर यूनिट को कमांड नहीं देंगे फिर भी ये दिक्कत आएगी, क्योंकि कंप्रेसर कंटिन्यू चलेगा, इस वजह से आइस आएगी। तो आपको क्या करना है, ये सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। जो डिस्प्ले पे D F E F error code show हो रहा है उसको जो मतलब जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी और इससे आपको परेशानी नहीं होगी। नेक्स्ट एरर कोड है एफ जीरो पी वन। अगर ये एरर कोड आपकी डिस्प्ले पे शो हो रहे हैं तो उस समय आपको क्या करना है, वहाँ पे सप्लाई चेकआउट कर लेना है, क्योंकि वहाँ पे क्या है, सबसे पहले आप सप्लाई चेक करेंगे। सप्लाई वहाँ पे 220 से 230 सप्लाई होना चाहिए। अगर ये सप्लाई कम होगी तो अब एरर कोड आपकी डिस्प्ले पे शो होगा। जो Voltas DC inverter air condition है वहाँ पे एफ जीरो या फिर पी वन का एरर कोड शो होगा। तो सबसे पहले आपको सप्लाई चेक करना है, क्योंकि होता ही है जब हम सप्लाई देते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, अगर न्यूट्रल मिलता है और लाइन नहीं मिलता है तब भी एरर कोड शो होता है डिस्प्ले, तो मतलब डिस्प्ले वहाँ पे एरर कोड ये शो करेगी, या फिर वोल्टेज अप डाउन होंगे तब भी ये दिक्कत आएगी। और ज़्यादातर ये मेरी एडवाइस है कि आप अगर इन्वर्टर मॉडल एयर कंडीशन लेते हैं तो उस समय क्या होना चाहिए, आपको स्टेबलाइज़र एक अलग से लेना चाहिए, क्योंकि स्टेबलाइज़र अगर आप, आपका साथ में होगा तो उससे क्या होगा, वोल्टेज भी एकदम प्रॉपर जाएंगे, 220 से 230 तक वोल्टेज प्रॉपर जाएंगे, मतलब एयर कंडीशन जो है उसे 220 से 220, 230 तक वोल्टेज मिलेंगे। और एक चीज़ का और ज़्यादा फ़ायदा होगा वहाँ पे, जो पीसीबी कार्ड होते हैं इंडोर में और आउटडोर यूनिट में, वहाँ पे क्या होगा आपका वो भी सेफ रहेंगे। स्टेबलाइज़र ज़्यादा ज़रूरी है वहाँ पे। इन्वर्टर मॉडल अगर एयर कंडीशन तो स्टेबलाइज़र का भी आप यूज़ करें और इससे आपको ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो जो आपकी जो प्रॉब्लम होगी इससे वो सिर्फ सप्लाई की होगी, अगर वोल्टेज अप डाउन हो गया या फिर फ्लक्चुएशन होगी तभी ये दिक्कत आती है। जो एरर कोड है वो एफ ज़ीरो या फिर P one error code show होगा। तो फ्रेंड्स आपको बस ऐसे ही चेक लेना, आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट एरर कोड है ई सिक्स। ई सिक्स अगर Voltas D C inverter air condition में हो रहा है तो वहाँ पे क्या होगा, इंडोर टू आउटडोर यूनिट में मतलब जो सप्लाई देते हैं, जो कम्युनिकेशन वायर होता है हमारा, जिसे हम सी पी वायर भी बोलते हैं, ठीक है, सी पी वायर जो होता है वहाँ पे कम्युनिकेशन अगर प्रॉपर तरीके से नहीं मिलेगा तब भी ये दिक्कत आएगी, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, हम जो वायर होता है वहाँ से कट जाता है या फिर चूहे वगैरह काट देते हैं तब ये दिक्कत आती है। क्योंकि इंडोर से सप्लाई अगर आउट हो रही है, आउटडोर को नहीं मिल रही है, फिर वो आउटडोर वापस में कमांड नहीं देता है, तब इस कंडीशन में क्या होता है, ई सिक्स का एरर कोड शो होता है। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको वायरिंग को चेक करना है, प्लस इसमें इंडोर की पीसीबी में भी फॉल्ट हो सकता है और आउटडोर की भी पीसीबी में भी फॉल्ट हो सकता है। तो आपको सबसे पहले क्या चेक करना है, वायर चेक करना है। उसके बाद क्या है, आपको पीसीबी स्टेप बाय स्टेप पहले इंडोर की चेक करना है, फिर आउटडोर की। क्योंकि इंडोर की चेक करेंगे वहाँ पे आपको देख लेना है कि हाँ इंडोर की जो सप्लाई है वो कम्युनिकेशन आउट कर रही है या फिर नहीं कर रही है, क्योंकि कभी कभी क्या होता है ये इंडोर की पीसीबी सप्लाई आउट नहीं करती है कम्युनिकेशन की। अगर वो कर रही है तो आपको क्या है आउटडोर यूनिट की पीसीबी को भी चेक कर लेना है, ठीक है, कि वहाँ पे सप्लाई वहाँ तक प्रॉपर तरीके से पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही। अगर नहीं पहुँच रही तो वहाँ आपको फिर अपने आप में आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हाँ इंडोर की पीसीबी में फॉल्ट है या फिर आउटडोर की पीसीबी में फॉल्ट है। तो आपकी जो प्रॉब्लम है ई सिक्स की वो एरर कोड मतलब सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट एरर कोड है Voltas D C inverter air condition में अगर ई फाइव का एरर कोड शो होता है तो वहाँ पे क्या होगा, इंडोर यूनिट ब्लोअर मोटर, जो इंडोर यूनिट में ब्लोअर मोटर लगा होता है वहाँ पे उसमें फॉल्टी होगा। आपको क्या है ब्लोअर मोटर का वायर चेक कर लेना है, प्लस वहाँ पे जो वायरिंग होती है उसको प्रॉपर तरीके से चेक कर लेना है, उसका जो जैक लगा होता है वो भी जैक कर, चेक कर लेना कि जैक प्रॉपर तरीके से अटैच है या नहीं है। और ऐसा भी होता है कुछ मॉडलों में क्या होता है, तो एक तो जैक होता है, एक होता है फीडबैक के लिए, तो आपको वो भी मतलब जैक चेक कर लेना कि वो प्रॉपर तरीके से फीडबैक दे रहा है या नहीं दे रहा है, क्योंकि अगर फीडबैक नहीं देगा तब भी ई फाइव का एरर कोड शो होगा। तो आपको क्या है बस इसको चेक कर लेना। और प्लस एक चीज़ का आपको ध्यान और रखना है, ब्लोअर मोटर में क्या होता है दोनों साइड मतलब एक साइड बुश लगा होता है, तो उन बुशों को आपको चेक कर लेना, दोनों साइड जो बुश होते हैं उनको चेक कर लेना है कि वो वहाँ पे जंग तो नहीं खा गए। अगर जंग खा जाते हैं इस वजह से भी आपका ब्लोअर मोटर नहीं चलेगा। अगर जंग खा गए तो आपको क्या करना है, एपरेटर को मतलब ओपन करना है, उसके बाद क्या है जो बुश है वहाँ पे ऑयल वगैरह डाल देना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट एरर कोड है F two. Voltas D C inverter air condition में अगर एफ टू का एरर कोड शो होता है तो वहाँ पे जो प्रॉब्लम होती है आउटडोर यूनिट में क्या होता है, डिस्चार्ज पाइप में एक सेंसर लगा होता है, तो आपको उस सेंसर को चेक कर लेना कि सेंसर का जो जैक लगा है एकदम प्रॉपर तरीके से है नहीं, या फिर वहाँ पे वायर वगैरह तो नहीं कट गया है, तो आपको ये चीज़ चेक कर लेना और उसकी रेजिस्टेंस भी चेक कर सकते हैं आप, ठीक है। तो जो पाइप लगा होता है डिस्चार्ज पे उसको आपको चेकआउट कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी।
नेक्स्ट एरर कोड है Voltas DC inverter air condition में अगर ई सी का एरर कोड शो होता है तो वहाँ पे क्या होगा, आपकी जो गैस है वो लीक होगी। आपको क्या है उसको चेक कर लेना कि गैस कहाँ से लीक हो सकता है, आपके जो पाइप हो हाफ क्वार्टर यहाँ पे अटैच होता है वहाँ से लीक हो, नट हो, या फिर इन यूनिट से भी लीक हो सकती है, या फिर इंडोर यूनिट आउटडोर यूनिट में भी हो सकता है लीक हो कहीं पे। तो आपको उसको क्या है लीक इसको ट्रेस करना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। और ऐसा भी हो सकता है, हो सकता है कि उसमें गैस कम हो, मतलब गैस कम होगी तभी ये एरर कोड शो होगा। तो आपको ये चीज़ चेक कर लेना है कि कहीं से सबसे पहली बात अगर गैस फिल करी है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जब अनइंस्टॉल करते हैं एसी फिर इंस्टॉल करते हैं तो बाई मिस्टेक अगर टेक्नीशियन से थोड़ी बहुत रेफ्रिजरेंट निकल जाती है तब भी ये एयर कोड शो होता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, वहाँ पे लीक नहीं होता है, ठीक है। तो आपको क्या है वहाँ पे सिर्फ गैस को फिलअप करना है। तो गैस अगर 80% है तो आप वहाँ पे टॉपअप कर सकते हैं। अगर गैस बहुत ज़्यादा कम है तो वहाँ पे आप क्या करें, गैस को पूरा निकाल दें, उसके बाद दोबारा फिल अप करें, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और मोस्टली जो भी इन्वर्टर मॉडल टेक्नोलॉजी के रेफ्रिजरेंट हैं, वो जो भी रेफ्रिजरेंट चल रही है वो आर चार सौ दस ए और आर बत्तीस ए रेफ्रिजरेंट यूज हो रही है, ठीक है। जितने भी inverter model D C inverter air condition है, तो आपको क्या करना है, वहाँ पर अगर गैस एट्टीन परसेंट है तब आप टॉपअप कर सकते हैं, अगर इससे कम है तो आप जाहिर सी बात है उसको निकाल दें, उसके बाद दोबारा फिलअप करें, तो आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। जो एरर कोड आ रहा है ई सी का, उसकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट एरर कोड है Voltas DC inverter air condition में अगर ई टू ई फाइव का एरर कोड शो होता है। इसमें क्या है, अलग-अलग मॉडलों में अलग-अलग एरर कोड शो होते हैं। जैसे ई टू है वो कॉइल टेम्परेचर सेंसर के लिए होता है, और कुछ मॉडल ऐसे हैं जिसमें ई फाइव भी कॉइल टेम्परेचर सेंसर के लिए होता है जो एपोरेटर पे लगा होता है। तो आपको क्या ई, ई फाइव जो एरर कोड है वो ई फाइव ब्लोअर मोटर के भी लिए होता है, और कुछ मॉडलों में ऐसा है कि E five error code coil temperature के लिए भी होता है। तो आपको क्या है इनको चेक कर लेना है। अगर ई मोस्टली जो एरर कोड आता है वो ई टू आता है, ठीक है, ज़्यादातर ई टू ही जितने ही मॉडल हैं उनमें E two error code show होता है। तो वहाँ पे क्या है कॉइल टेम्परेचर सेंसर को चेक कर लें कि वहाँ पे प्रॉपर तरीके से जैक अटैच है या नहीं है, फिर वहाँ पे वायर वगैरह कट तो नहीं है, या फिर वो जो कॉइल टेम्परेचर सेंसर है वहाँ से शॉर्ट तो नहीं है। तो ये चीज़ आपको चेक कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। नेक्स्ट एरर कोड है Voltas D C inverter air condition में अगर एफ वन का एरर कोड शो होता है तो वहाँ पे क्या होता है, अम्बाइन टेम्परेचर सेंसर जो आउटडोर यूनिट में बैक साइड सेंसर लगा होता है वहाँ पे क्या है, अगर सर्विस के दौरान जब कवर ओपन करते हैं तो वहाँ पे क्या है, जब सेंसर को भी निकालते हैं, सेंसर का जो जैक होता है बाई मिस्टेक अगर रह जाता है लगाना तो वहाँ पे क्या है ये एरर कोड शो होता है एफ वन का। तो आपको क्या करना है, बस ऊपर जाना है, देखना है कि हाँ वहाँ पे जो सेंसर है उसका जैक अटैच है या नहीं है, या फिर जैक का वायर तो नहीं कटा, या फिर जैक ओपन तो नहीं हो गया, उसका जो सेंसर है वो भी शॉर्ट हो जाता है, इस वजह से भी ये दिक्कत आती है। तो आपको क्या है, बस ज़्यादातर अगर दिक्कत आती है तो वो सर्विस के दौरान आती है, क्योंकि बाई मिस्टेक हो जाता है कि रह जाता है इसका जो आउटडोर यूनिट में जो बैक साइड सेंसर लगा होता है तो इसी वजह से सर्विस के दौरान रह जाता है, तब ये एरर कोड शो होता है, या फिर सेंसर ख़राब हो जाता है तब भी आता है ये एरर कोड शो करता है। तो friends video next error code Voltas DC inverter air condition में अगर ई वन और E four error code show होता है तो यहाँ पे क्या होता है, इंडोर रूम टेम्परेचर सेंसर में फॉल्ट होता है। तो वहाँ पे क्या है, आपको वहाँ उसका जो जैक होता है उसको चेक कर लेना है, और जैक के ऊपर जो वायर लगे होते हैं वो भी देख लेना कि वहाँ से लूज़ तो नहीं होता है। क्योंकि होता है कभी कभी ये अगर जैक प्रॉपर तरीके से लगाता है तो वहाँ पे क्या होता है, वायर अगर ऊपर से निकल जाते हैं, लूजिंग रहती है, तब भी ये दिक्कत आती है। तो और सेंसर को देख लेना, सेंसर के वायर कटे नहीं होना चाहिए, प्लस वहाँ पे सेंसर शॉर्ट नहीं होना चाहिए। अगर शॉर्ट हो जाता है फिर भी ये दिक्कत आती है, क्योंकि सेंसर वहाँ पे कमांड नहीं दे पाता है, इस वजह से जो प्रोग्राम होता है उसमें मतलब फीडबैक नहीं मिल पाती है सेंसर की, और वो एरर कोड शो करता है ई वन ई फोर। तो आपको इस सेंसर को प्रॉपर तरीके से टेस्टिंग कर लेना, आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी, अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.